नमस्कार दोस्तों, Raj Halwai Recipe में आप सभी का स्वागत है। तो दोस्तों, Raj Halwai Recipe में आज बनेगा मूंग दाल की कचौरी और आलू की सब्जी। तो हलवाई स्टाइल में हम घर में कैसे बना सकते हैं, चलो हम आपको दिखाते हैं। उसके लिए हमने एक डोंगा लिया है और डेढ़ कप से थोड़ा सा ज़्यादा हमने मैदा ऐड किया है। वजन में 300 ग्राम मैदा है। स्वाद अनुसार नमक ऐड किया है। उसके बाद में इसमें हम ऐड करेंगे जवाइन। तो ये जवाइन हम हाथों से मैश कर देंगे इस तरह और हम इसमें ऐड कर देंगे मैदे में। घर के नॉर्मल चम्मच से चौथाई हिस्सा इसमें हम बेकिंग पाउडर ऐड करेंगे। उसके बाद में इसमें हम ऐड करेंगे 100 एम एल घी ऐड करेंगे। 100 एम एल घी इसलिए ऐड किया है, ये हम एक किलो मैदे में 300 ग्राम घी ऐड करते हैं खस्ता करने के लिए। ये देखिए इस तरह मैश के ये पोटली सी बन जाती है। उसके बाद में थोड़े-थोड़े हम पानी ऐड करके और मुलायम सा मैदा गूंद के तैयार करेंगे। ये देखिए इस तरह हम थोड़ा-थोड़ा पानी ऐड करते रहेंगे और मुलायम सी डोर तैयार करेंगे। कचौरी का मैदा मुलायम होता है, नरम होता है। ये देखिए इस तरह हमने नरम सा मैदा तैयार किया है, रोटी के आटे जैसा तैयार करना है। तो ये देखिए इस तरह हमने तैयार करके और ये कपड़े से कवर कर दिया है। इसको हम आधा घंटे के लिए रेस्ट के लिए रख देंगे। अब हमने गैस ऑन किया है, ऊपर पैन रखा है और हमने दो टेबल स्पून इसमें ऑयल ऐड किया है। उसके बाद में हमने जीरा ऐड किया है। हम स्टफिंग बनाएंगे मूंग दाल की। तो ये जीरा हम अच्छी तरह चटकने देते हैं। उसके बाद में हल्दी ऐड कर देंगे आधा चम्मच और आधा चम्मच इसमें हम ऐड करेंगे देगी मिर्च, या आप कश्मीरी मिर्च भी ऐड कर सकते हो। उसके बाद में हमने एक चम्मच भर के बेसन ऐड किया है, बारीक वाला चने वाला, और इसको इस तरह हम भून देंगे। अब हम ऐड करेंगे मूंग दाल। तो मूंग दाल हमने एक उबाला दे के बंद कर दिया है। मूंग दाल गलना नहीं चाहिए, बस हमारा पक जाए। एक गर्म पानी में एक उबाला आके तुरंत छाननी में छान लेते हैं। तो इस तरह ये हमने निचोड़ के छान के और इस मसाले में मिक्स कर दिया है। ये देखिए इस तरह हमने अच्छी तरह मिक्स कर दिया है। अब यहाँ हम गैस का फ्लेम बंद कर देंगे और ये देखिए मिक्स हो गया है। अब इसमें हम मसाले और ऐड करेंगे, स्वाद अनुसार नमक ऐड कर देंगे। उसके बाद में ये हमने धनिया पाउडर ऐड किया है। उसके बाद में एक चम्मच हमने आमचूर का पाउडर ऐड किया है और थोड़ा सा हम चाट मसाला ऐड करेंगे। उसके बाद में हम लाल मिर्च पाउडर थोड़ा सा ऐड करेंगे। उसके बाद में ये हमने बारीक कटा हुआ अदरक ऐड कर दिया और ये हमने कसूरी मेथी ऐड कर दिया। ये देखिए इस तरह हम अच्छी तरह मिक्स कर देंगे सारा। ये देखिए तो इस तरह हम मिक्स करके अपना स्टफिंग तैयार कर लेंगे। ये देखिए हमारा स्टफिंग तैयार हो गया। इसको अच्छी तरह मिक्स कर दिया। ऊपर से हम धनिया, हरी धनिया इसमें ऐड कर देंगे।
तो ये हमें ये भी मिक्स कर देंगे और इसको हम गैस से नीचे उतार देते हैं, ठंडा होने के लिए रख देंगे। तो उसके बाद में हम सब्ज़ी बनाएंगे। तो हमने गैस का फ्लेम हमने मीडियम से ऑन किया है। इसमें हम चार टेबल स्पून ऑयल ऐड किया है, एक चम्मच हमने जीरा ऐड किया है। इसको जीरा चटकने के बाद इसमें हम थोड़ा लहसुन हम चॉप करके ऐड किया है। ये देखिए, इस तरह हमने अच्छी तरह भून लेंगे। जब लहसुन ब्राउन हो जाता है तब इसमें हम ऐड करेंगे प्याज। ये बगैर प्याज की भी सब्ज़ी बनती है, लेकिन हमने प्याज लहसुन दोनों ऐड किया है। आपको प्याज लहसुन नहीं ऐड करना तो स्किप कर सकते हो। तो इस तरह हम प्याज को बिल्कुल ब्राउन कर लेंगे, भून लेंगे। यहाँ देखिए, इस तरह प्याज हल्का हल्का जब ये ब्राउन हो जाए तब इसमें हम और मसाले ऐड करेंगे। तो इस तरह पहले हम भून के, ये देखिए बिल्कुल हल्का हल्का ये ब्राउन होने लगा है। अब इसमें हम ऐड करेंगे हल्दी पाउडर। तो ये आधा चम्मच हमने हल्दी पाउडर ऐड किया है और ये हमने देगी मिर्च ऐड किया है, ये आधा आधा चम्मच। इसको हम अच्छी तरह मिक्स कर देंगे। ये देखिए, इस तरह हम अच्छी तरह मिक्स कर दिया है। इन मसालों को अच्छी तरह हम भून लेंगे। उसके बाद में दो हमने लौंग और दो इलायची और तेज़ पत्थर इसमें ऐड कर दिया है, इसको भी इसी में भून लेंगे। ये देखिए, इस तरह भूनते रहेंगे। उसके बाद में ये हमने हरी मिर्च तीन पीस चीर के और हमने चार पीस टमाटर छोटे-छोटे इसमें कटिंग करके हमने ऐड कर दिया है। अब इसको हम अच्छी तरह भूनेंगे। अदरक हम छोटा सा बारीक कट के ऐड किया है। उसके बाद में हम इसमें स्वाद अनुसार नमक ऐड करेंगे। नमक हमने आधा आधा दो चम्मच ऐड किया है। इसको मिक्स करके और हम टमाटर को गलाएंगे। उसके बाद में ये हमने गरम मसाला एक चम्मच ऐड किया है, आधा चम्मच हमने धनिया पाउडर ऐड कर दिया है। अब इसको इस तरह हम भूनते रहेंगे। थोड़ी देर हम टमाटर के साथ मसाला भूनेंगे। उसके बाद में इसमें हम एक चम्मच आमचूर ऐड करेंगे। ये देखिए, आमचूर ऐड कर दिया। उसके बाद में आधा चम्मच तक इसमें हम चनकी चाट मसाला ऐड करेंगे। ये देखिए, ये आधा चम्मच हमने चनकी चाट मसाला ऐड किया है। ये देखिए, और इसके बाद में इसको हम अच्छी तरह मिक्स कर देंगे। ये देखिए, गैस का फ्लेम बिल्कुल मीडियम से रहना चाहिए। थोड़ा सा हमने लाल मिर्च पाउडर और ऐड कर दिया है। उसके बाद में हम इसमें थोड़ा पानी ऐड करेंगे। मसाला हमारा जले ना, इसलिए हमने थोड़ा पानी ऐड करके इन मसालों को अच्छी तरह हम पाँच सात मिनट भूनेंगे। ये देखिए, टमाटर जब तक गले थोड़ा सा तब तक हम भूनते रहेंगे। ये देखिए, उसके बाद में इसमें हम थोड़ा सा कसीर कसूरी मेथी हाथ से ये मैश करके इसमें ऐड कर दिया। तो हमारे मसाले ऐड हो चुके हैं। इसको थोड़ी देर पकाते हैं, इस तरह हम पकने देते हैं। इसमें हींग पाउडर थोड़ा सा ऐड करेंगे। ये देखिए, ये हमने हींग पाउडर एम डी एच का ऐड किया है। इसको मिक्स कर देंगे। ये देखिए, और इस तरह थोड़ी देर मसाले हमारे पक जाएं, जब हल्का हल्का तेल सा ऊपर आ जाता है तब हमारे जो होती है ग्रेवी मसाले तैयार हो जाते हैं। तो ये देखिए मसाले में तेल थोड़ा ऊपर आ गया था, थोड़ा सा हमने एक कप पानी ऐड किया है और अपने आलू ऐड कर देंगे। आलू हमने वज़न में एक किलो उबाल के छील कर और तोड़ दिया है छोटे छोटे पीस में। अभी इसको हमने ऐड कर दिया। ये हमारा एक के जी आलू है और इसको हमने मैश करके ऐड किया। उसके बाद इसमें हम पानी तीन कप तक डाल देंगे। तो ये हमने तीन कप तक पानी डाल दिया। अब इसको हम पकने देते हैं थोड़ी देर तक। ये थोड़ा सा अभी हमारा पानी और लगेगा, उसके बाद में हम एक कप और डाल देते हैं। ये देखिए एक कप हमने और पानी ऐड कर दिया है। अब इसको हम थोड़ी देर तक पकने देते हैं। अच्छी तरह ये पके, ऊपर झाग आ जाता है इसमें, तो झाग जब ख़त्म हो जाए तो हमारी सब्जी कंप्लीट हो जाती है। उसके बाद में हरी धनिया बारीक बारीक काट के ऊपर से ऐड कर दिया। अब ये हमारी सब्जी बनके तैयार है। ये देखिए अब हमारी सब्जी बनके तैयार है। हम गैस का फ्लेम बंद कर देंगे। ये देखिए ये हमारी सब्जी आलू की चटपटी सब्जी बनके तैयार है। और ये हमारी स्टफिंग है जो हमने दाल का तैयार किया है। अब इस तरह हम छोटे-छोटे पीस में गोल करके रख लेंगे, जो हमें भरने में, स्टफिंग करने में आसान रहती है। तो इस तरह हम प्लेट में गोल गोल करके रख लेंगे। पहले इस तरह हम बना लेंगे। तो इस तरह हमने सारा बना लिया है। ये देखिए कितने पीस बन गए हैं, पंद्रह बीस पीस हमारे बन चुके हैं। तो ये उसके बाद में ये हमारा मैदा रेस्ट में बिल्कुल तैयार हो गया है। अब इसके हम छोटे-छोटे पीस तोड़ लेंगे। ये देखिए हमने पाँच छः पीस तोड़ दिया है। उसके बाद हम और तोड़ लेते हैं। ये देखिए इस तरह छोटे-छोटे पीस में हम तोड़ लेंगे। ये देखिए इस तरह हम अपने पेड़ियाँ बना लेंगे। उसके बाद में एक पेड़ी ले लेंगे। ये पेड़ी हमारी 25-30 ग्राम की होती है मैदे की। उसके बाद में इस तरह ये देखिए फ्लैट करके, और ये हम साइडों से पतला रखते हैं और बीच में मोटा रहता है मैदा, और बीच में स्टफिंग ऐड करते हैं और ऊपर मैदा खींचते जाते हैं, ऊपर हम बंद कर देते हैं। ये देखिए पतला सा मैदा जो ऊपर बच जाता है इसको निकाल देते हैं। ये देखिए ये निकाल दिया। उसके बाद में हाथों से थोड़ा सा इस फ्लैट कर देते हैं। तो इस तरह ये हमारे कचौरी स्टफिंग की जाती है। तो इस तरह हम स्टफिंग करके तैयार करेंगे। ये हम दूसरा पीस हाथों से प्रेस करके बिल्कुल ये पूड़ी जैसा हम बढ़ा लेते हैं। हल्का सा बढ़ाना होता है, पूड़ी जितना नहीं बढ़ाना होता है। उसके बाद में ये देखिए स्टफिंग बीच में ऐड किया, ऊपर मैदा खींचते ले जाते हैं और बंद कर देते हैं। जो ऊपर से हमारा मैदा निकल जाता है इसको साइड में रख देते हैं, दूसरी पेड़ी में हम ऐड कर लेते हैं। तो ये देखिए हमने दो पीस तैयार कर दिया, ये तीसरा भी हमारा तैयार हो गया। इस तरह जो मैदा निकलता है दूसरी पेड़ी में मिला लेते हैं। तो इस तरह हमारे सारे भर के तैयार हो गए। ये दो पीस हमारे स्टफिंग बच गई है, इसको हम कोई परोठे वरोठे में डाल लेंगे या वैसे भी हम खा सकते हैं, बहुत टेस्टी होता है। और उसके बाद में ये देखिए सारे पीसेज हम बिल्कुल हाथों से हल्के हाथ से प्रेस करते जाएंगे, बिल्कुल पूड़ी के शेप में कर लेंगे। ये देखिए हाथों से इस तरह हम प्रेस कर देंगे, बिल्कुल ये पूड़ी के सेम में हो जाता है। तो इस तरह हमने करके और ये तैयार कर दिया है अपनी कचौरी। उसके बाद हमने गैस मीडियम फ्लेम पे चला के और तेल हमने गर्म होने के लिए रख दिया है। और ये तेल हल्का हल्का जब गर्म हो जाता है तो इसमें हम ऐड कर देते हैं। पाँच छः हम इकट्ठा साथ ऐड कर सकते हैं, जितना हमारे कढ़ाई बड़ी होती है उतने ज़्यादा ऐड कर सकते हो आप। तो ये देखिए हमने छः पीस तक ऐड कर दिया है। उसके बाद में ये धीरे धीरे कम फ्लेम में रहता है और तेल हमारा बिल्कुल कम गर्म होता है, तभी हम ऐड कर देते हैं। ये धीरे धीरे फूल फूल के ऊपर आता है। ये देखिए इस तरह ये ऊपर आता जाता है। जैसे जैसे ये ऊपर आ जाता है फूलता जाता है। जब ये ऊपर आ जाता है तो हम गैस चूल्हे का फ्लेम हाई कर देते हैं, थोड़ा बढ़ा देते हैं, जिससे ये सेक जब लग जाता है तो ये फूलता जाता है। ये देखिए इस तरह जैसे जैसे ये सेक लगता है वैसे वैसे ये फूलता जाता है और धीरे धीरे ये बहुत बड़े साइज में फूल के तैयार हो जाता है। ये देखिए सारे गुब्बारे जैसे हमारी कचौरियाँ फूल गई हैं। तो इस तरह हम जो है अपने दाल वाली करछी से बीच में इसके ऊपर तेल भी ऐड करते रहते हैं और ये पंद्रह मिनट तक हम फ्राई करते हैं। ये हम पंद्रह मिनट तक फ्राई करके और इसको ब्राउन किया है, जिसे अंदर तक ये अच्छी तरह पक जाए और खस्ता भी पूरी तरह हो, तब हमारी कचौरी टेस्टी बनती है। हम दिखाते तो जल्दी हैं, लेकिन हम पंद्रह मिनट तक फ्राई करते हैं, तब ये बिल्कुल ये ब्राउन रंग का करके तैयार करते हैं। उसके बाद हम दूसरा बैच ऐड करते हैं। तेल हम ठंडा कर लेते हैं, तब हम दूसरा बैच ऐड करते हैं। ये छः सात हमने ऐड कर दिया, ये भी ऊपर आ रही है तो सारी ऊपर आ गई। अब ये भी सारा फूल रहा है, ऊपर हम तेल ऐड करते रहते हैं। जब ये ऊपर आ जाता है, फ्लेम हम गैस का तेज़ कर देते हैं। उसके बाद में हम इसको ब्राउन करके निकाल देते हैं। तो इस तरह हमने कचौरी फ्राई करके और खस्ता कचौरी बना के तैयार किया है। और ये हमारी सब्जी है, ये आलू की, ये देखिए बिल्कुल टेस्टी सब्जी हमने बना के तैयार किया है। अब ये कचौरी लेते हैं, ये देखिए बहुत खस्ता है, इसको तोड़ के दिखाता हूँ। ये स्टफिंग देखिए हमारी अच्छी तरह बीच में भरी हुई है। तो इस तरह कचौरी खस्ता बनती है। ये हलवाई इस तरह बनाते हैं। उसके बाद में ये देखिए इसके ऊपर हम सब्जी ऐड करके और हरी मिर्च ले सकते हैं, ऊपर से हम बारीक प्याज काट कर डाल से और डाल के हम टेस्ट कर सकते हैं। तो हम वैसे टेस्ट करते हैं, कोई हमने मिर्च नहीं लिया, कोई हमने प्याज नहीं लिया, वैसे भी बहुत टेस्टी है ये। उसके बाद में हम आपको दिखाते हैं कचौरी हमारी कितनी टेस्टी बनी है। इस तरह हम ये छोटे से डिस्पोजल वाले दोन के में ऐड करेंगे। उसके बाद में ये हमारी कचौरी बनके हरी मिर्च के साथ और प्याज भी बीच में आप ऐड कर सकते हैं, बारीक बारीक अपने सब्जी में ऊपर से ऐड कर सकते हैं। और ये सब्जी हमारी, तो इस तरह मूंग दाल की कचौरी और सब्जी टेस्टी आप अपने घर में आसानी से सरल तरीके से अपने घर में बना सकते हो। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगती है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन की घंटी दबाना बिल्कुल ना भूलें।